कहानी है नेहरू नगर गाँव की रहने वाली सरोज और उसकी सात साल की बेटी निशु की। सरोज का पति दिनू गाँव के साहूकार के यहाँ काम करता था और काम के दौरान एक दुर्घटना में उसकी मौत हो गई थी। पति की मौत के बाद सरोज और निशु गाँव के साहूकार के घर में काम करने लगी और साहूकार के जुल्म सहती। दोनों माँ बेटी माँ दुर्गा की बहुत बड़ी भक्त थी। आइए देखते हैं कि कैसे माँ दुर्गा ने उन्हें साहूकार के जुल्मों से मुक्ति दिलाई। निशु निशु, जल्दी उठ, काम पर नहीं जाना है क्या? लेट हो गए तो साहूकार की गालियाँ सुननी पड़ेंगी। अच्छा माँ, उठती हूँ। निशु जल्दी से उठकर नहा लेती है और तैयार हो जाती है। निशु बेटा, आज तो घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं है। आज हमें सारा दिन भूखा ही रहना पड़ेगा। सरोज और निशु माँ दुर्गा की बहुत बड़ी भक्त थी। कोई बात नहीं माँ माँ दुर्गा के आशीर्वाद से हमें भूख का एहसास ही नहीं होगा। सरोज और निशु आँखें बंद करके हाथ जोड़कर माँ दुर्गा की पूजा करने लगती हैं। हे माँ दुर्गा, आप तो अपने सभी भक्तों की मदद करती हो, हमारी मदद कब करोगी? सरोज और निशु इतने गरीब थे कि उनके पास माँ दुर्गा की एक प्रतिमा खरीदने के लिए भी पैसे नहीं थे। लेकिन फिर भी दोनों रोज हाथ जोड़कर माँ दुर्गा का ध्यान करते और उनसे प्रार्थना करते थे। पूजा करके सरोज और निशु काम पर चले जाते हैं। रास्ते में, माँ, आज तो हम लेट हो गए, साहूकार फिर मारेगा। माँ, आखिर हमें कब तक साहूकार की गुलामी सहनी पड़ेगी? निशु बेटा, दुर्गा माँ सब देख रही हैं, उन्हें तो सब पता है। सही समय आने पर वो हमें साहूकार के जुल्मों से मुक्ति ज़रूर दिलाएँगी। बातें करते हुए दोनों साहूकार के घर पहुँचे
आ गए तुम दोनों। आज पूरे बीस मिनट लेट आए हो। तुम लोगों को समय की कीमत का अंदाज़ा तो है नहीं।
और इतना कहकर साहूकार सरोज को डंडे से मारने लगता है। सरोज को काफ़ी चोट लग जाती है। सरोज की यह हालत देखकर निशु रोने लगती है। साहूकार जी, माँ को मत मारो, मारना है तो मुझे मारो, माँ मेरी वजह से ही लेट हुई है।
अच्छा तो ये तेरी गलती है।
इतना कहकर साहूकार निशु को डंडे से मारने लगता है। सरोज साहूकार के पैरों पर गिर जाती है और गिड़गिड़ाने लग जाती है। माफ़ कर दो साहूकार जी, हम आगे से लेट नहीं होंगे, मेरी बच्ची को मत मारो। साहूकार निशु को छोड़ देता है।
एक तो तेरे पति ने उधार ले रखा था, उसे चुकाए बिना ही मर गया। उसके बदले में तुम्हारे अलावा और कौन काम करेगा? लेकिन तुम लोग भी काम चोर हो। चलो अब काम पर लगो।
दरअसल सरोज के पति दीनू ने अपनी मिट्टी के घर की छत पर खप्पड़ लगाने के लिए साहूकार से दो हज़ार रुपए उधार लिए थे। साहूकार सूद समेत उधार चुकाने के नाम पर दीनू से मजदूरी करवा रहा था। अचानक दीनू की मौत हो जाने के बाद सरोज और निशु को साहूकार के घर पर काम करना पड़ रहा था।
उधार तो कब के पूरे हो चुके थे, लेकिन गरीब और अनपढ़ होने के कारण साहूकार उनका फ़ायदा उठा रहा था और उनसे फ्री में अपने घर का काम करवाता। सरोज और निशु माँ दुर्गा का नाम लेकर साहूकार के जुल्म सहते और उसके घर का काम करते। नवरात्रि का त्योहार आने वाला था। त्योहार से पहले साहूकार की पत्नी सरोज और निशु से अपने घर की सफ़ाई करवा रही थी। सरोज, ये माँ दुर्गा की तस्वीर टूट गई है, इसे कूड़े में फेंक दो। लेकिन मालकिन, माँ दुर्गा की तस्वीर कूड़े में कैसे फेंक दूँ? पाप लगेगा। बहस मत करो, हम टूटी फूटी चीज़ें अपने घर में नहीं रखते, बाज़ार से नई और सुंदर तस्वीर ले आएँगे। लेकिन सरोज ने माँ दुर्गा की टूटी फूटी तस्वीर को छिपाकर एक कोने में रख दिया। काम खत्म हो जाने के बाद सरोज माँ दुर्गा की उस तस्वीर को अपने साथ घर ले आई। माँ, हम इस तस्वीर को अपने घर में रखेंगे। हमारे पास माँ दुर्गा की कोई तस्वीर नहीं है ना? हाँ निशु बेटा, हम गरीबों के लिए ये एक टूटी फूटी तस्वीर नहीं, बल्कि सिर्फ़ माँ दुर्गा है। माँ दुर्गा की भक्ति सच्चे मन से की जाती है। तस्वीर टूटी हो या नहीं हो, उससे माँ दुर्गा को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये तस्वीर माँ दुर्गा ने खुद हमारे हाथों में दी है, ताकि हम इसे अपने घर में लगाकर माँ दुर्गा की पूजा कर सके। सरोज और निशु उस तस्वीर को अपने टेप से चिपकाकर अपने घर में रख लेते हैं। नवरात्रि का त्योहार शुरू हो चुका था। सरोज और निशु रोज माँ दुर्गा की उस तस्वीर की पूजा करते। नमो नमो दुर्गे सुख करनी, नमो नमो दुर्गे, नमो नमो दुर्गे सुख करनी, नमो नमो दुर्गे दुख हरनी। निरंकार है ज्योति तुम्हारी, तिहू लोक फैली उजियारी। शशि ललाट मुख महाविशाला, नेत्र लाल भ्रिकुटी विकराला। उधर साहूकार के घर में माँ दुर्गा की नई और सुंदर तस्वीर।